अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to Doctors Place Academy platform. मेरा नाम है डॉक्टर शेख मोहम्मद हुज़ैफ़ा और आज हम लोग आ गए हैं एक और OPD Case के साथ। और आज की जो OPD है हमारी बेसिकली वो है पेडियाट्रिक्स की OPD. आज पेडियाट्रिक का एक केस डिस्कस करेंगे। टॉपिक आपने पढ़ लिया होगा। आज हमारा टॉपिक है mumps वायरस, ठीक है, mumps को हम डिस्कस करेंगे। तो mumps वायरस जो है बेसिकली ये ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसफ़र होता है ड्रॉपलेट्स के थ्रू। सबसे होस्ट, सबसे बड़ा जो होस्ट होता है वायरस का, जो mumps वायरस का, वो होते हैं ह्यूमंस। अच्छा, ह्यूमंस के थ्रू क्या कोई भी इन्फेक्टेड है या फिर किसी के अंदर नॉन इन्फेक्टेड है, सिर्फ उसने उसकी बॉडी में ये वायरस मौजूद है, ड्रॉपलेट्स के थ्रू वो ट्रांसफ़र हो जाता है। वो किसी से बात कर रहा है या फिर हल्की सी खांसी वगैरह आई तो वो क्या हुआ कि उसके थ्रू ट्रांसफ़र हो गया किसी और पेशेंट के अंदर। अब वहाँ ट्रांसफ़र होने के बाद क्या होता है कि ये वायरस जो होता है ये जाता है आपके सेलिवरी ग्लैंड्स के अंदर। तो कहाँ पर जाता है? ये जाता है सेलिवरी ग्लैंड्स के अंदर। सेलिवरी ग्लैंड्स आपके मुख्तलिफ किस्म के होते हैं। पेरोटिड ग्लैंड होता है आपका, बेसिकली सब मैंडिबुलर ग्लैंड होता है, सब लिंगुअल ग्लैंड होता है। तो ये डिफरेंट आपके सेलिवरी ग्लैंड्स होते हैं। तो ये बेसिकली सेलिवरी ग्लैंड्स के अंदर जाता है। अगर मोस्ट कॉमन आप पूछेंगे तो ये जाता है पेरोटिड ग्लैंड के अंदर, ठीक है। तो ये जाता है आपके पेरोटिड पहले। अच्छा, सबसे पहले जो ट्रांसफर होता है ये आपके लिम्फ नोड्स की तरफ जाता है। लिम्फ नोड्स से फिर ये आपके सेलिवरी ग्लैंड की तरफ जाता है। सेलिवरी ग्लैंड की तरफ जाता है तो पेरोटिड ग्लैंड की तरफ मोस्ट कॉमन पेरोटिड ग्लैंड होता है। और पेरोटिड ग्लैंड जब इन्फ्लेम्ड हो जाता है इस वायरस की वजह से तो उसको हम क्या कहते हैं? पेरोटिनाइटिस। पेरोटाइटस, पेरोटिनाइटिस नहीं, पेरोटिनाइटिस होता है जो आपकी इन्फ्लामेशन हो जाती है आपकी पेरोटोनियल लेयर की एब्डोमेन के अंदर। तो ये है हमारे पास पेरोटाइटस, तो ये आपने याद रखना है। अच्छा, पेरोटाइटस जो है इन्फ्लामेशन आपके पेरोटिड ग्लैंड की होती है। तो ये कैसी इन्फ्लामेशन होती है? ये बायलैटरल होती है, यानी कि आपके दोनों चिक की साइड पर ये आपके पेरोटिड ग्लैंड होते हैं और ये दोनों इन्फ्लेम्ड हो जाते हैं। जैसे इस पिक्चर के अंदर आपको यूनिलैटरल दिख रहा है, आपके इस पेशेंट के अंदर mumps में ज्यादातर कहां पर होती है? बायलैटरल होती है, ठीक है, बायलैटरल आपको इन्फ्लामेशन दिखती है। अच्छा, पेरोटाइटस जो होता है या फिर सेलिवरी ग्लैंड होता है, इसका एक और डिफरेंशियल डायग्नोस होता है। अब मैं ये क्यों बता रहा हूं, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए कि आपके पास एक और पेशेंट आते हैं जो इसी टाइप की कंडीशन के होते हैं, उनको हम कहते हैं एक्यूट, वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से होता है, acute sialadenitis. Acute sialadenitis, acute sialadenitis मतलब inflammation of the salivary glands. अब सेलिवरी ग्लैंड्स के अंदर इसमें भी जो सबसे इंपॉर्टेंट इन्फ्लामेशन होती है वो आपके पेरोटिड ग्लैंड की होती है, जिसको हम पेरोटाइटिस कहते हैं। अभी हम डिस्कस कर चुके हैं। अब हमने इन दोनों को कैसे डिफरेंट, मतलब जाहिर बात है डायग्नोसिस आपने कैसे करना है। दोनों पेशेंट आपके पास आए, पेशेंट आएगा आपके पास फीवर के साथ, फीवर के बाद पेशेंट की जो ग्लैंड्स होंगी उनकी इन्फ्लामेशन हुई हुई होगी, तो वो आपको पेशेंट को आप हाथ लगाएंगे चिक की साइड पर तो पेन होगा, इस तरीके से पेशेंट प्रेजेंट करेगा आपके पास। उसके बाद पेशेंट को जब आप बेसिकली इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले इन दोनों के अंदर डिफरेंशियल डायग्नोस में क्या इंपॉर्टेंट है।
mumps का जो पेशेंट होता है उसकी इन्फ्लामेशन मैंने आपको बताया बायलैटरल होती है। एक्यूट साइलेडेनाइटिस या इसको हम एक्यूट प्लूरेंट साइलेडेनाइटिस कहते हैं, तो इसकी जो इन्फ्लामेशन होती है वो यूनिलैटरल होती है। एक इंपॉर्टेंट आपने डिफरेंशियल के लिए याद रखना है कि अगर ये पेशेंट होगा तो यूनिलैटरल होगी, अगर आपके mumps का पेशेंट होगा तो वो बायलैटरल होगी। मोस्ट कॉमनली ऐसे ही होता है। आ, हो सकता है कि आपके पास हो जाए, इसमें कुछ पेशेंट ऐसे आ जाए जिसमें बायलैटरल है, या उसमें mumps में कोई ऐसा पेशेंट आ जाए जिसको यूनिलैटरल है, ये भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर क्या होता है वो मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन एक और पॉइंट आपने याद रखना है जो डिफरेंशियल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है इन दोनों के, वो है पस डिस्चार्ज। तो ये जो आपके पास एक्यूट साइलेडेनाइटिस होता है इसमें पस डिस्चार्ज होता है, जबकि आपके mumps में कोई पस डिस्चार्ज नहीं होता, सिर्फ इन्फ्लामेशन होती है। यहाँ पर आपको इन्फ्लामेशन मिलेगी, रेड स्वेलन मिलेंगे आपको चिक्स, यहाँ पर आपको ऐसा बस इन्फ्लामेशन मिलेगी लेकिन उसके साथ आपको पस डिस्चार्ज मिलेगा। फीवर में दोनों के फर्क होता है, यहाँ पर आपको माइल्ड फीवर मिलेगा, यहाँ पर आपको हाई ग्रेड फीवर मिलेगा, क्योंकि ये वायरल इन्फेक्शन की वजह से होता है तो इसलिए आपके पास माइल्ड फीवर होता है, जबकि एक्यूट साइलेडेनाइटिस जो होता है वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से होता है, ज़्यादातर स्टेफ की वजह से, तो उसमें आपको क्या मिलता है, हाई ग्रेड फीवर मिलता है। तो ये आपने दोनों में फर्क याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसके अलावा सैलिवरी ग्लैंड्स के ट्यूमर्स होते हैं, ट्यूमर्स में फिर आपको पता है बिल्कुल ही अलग सिम्टम होते हैं, वहाँ पे पेशेंट आपको पेन का बताएगा, लेकिन वो कैसा पेन होगा, वो सिर्फ खाना खाने के साथ पेन होगा। यहाँ पर ये कंटिन्यूस पेन है, मुसलसल तौर पर पेन है इन्फ्लामेशन की वजह से, वहाँ पर पेन कैसा होगा, खाना खाने के साथ होगा। इसी तरह सैलिवरी ग्लैंड्स के ट्यूमर वो स्टोन्स हो जाते हैं, उसके अंदर भी क्या होता है, उसके अंदर भी सेम यही चीज़ होती है कि वो खाना खाने के साथ क्या होता है, पेन होता है। तो वो आपको बोलेंगे जब हम ईटिंग करते हैं तब पेन होता है, सैलिवरी ट्यूमर्स होंगे अगर, या फिर अगर आपके पास मैंने दूसरा बताया स्टोन्स होंगे, बाकी इन दोनों में कंटिन्यूस पेन रहता है। तो ये आपने बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है। अच्छा, इसकी जो कॉम्प्लिकेशन है नीचे एक्यूट साइलेडेनाइटिस की, ये जाकर आगे जाकर डीप नेक इन्फेक्शंस में जा सकता है, एब्सिस हो सकता है नेक में, तो ये बहुत ज़्यादा सीवियर है। mumps इसके मुकाबले में थोड़ा कम सीवियर है क्योंकि ये वायरल इन्फेक्शन है, ज़्यादातर सेल्फ लिमिटिंग होता है, आगे चलकर हम डिस्कस करते हैं। एक्यूट साइलेडेनाइटिस को कभी हम बाद में डिस्कस करेंगे, अभी सिर्फ डिफरेंशियल में बता रहा था तो इसलिए मैंने इसकी थोड़ी डिटेल आपको बता दी। अच्छा जी, आगे चलें, पेशेंट की हिस्ट्री पे आ जाते हैं। पेशेंट हमारे पास है सारा, four years age, female gender. Basically आपके पास पेशेंट आई है, बच्ची है चार साल की, और इसको क्या कंप्लेन है, इसको कंप्लेन है swelling and pain in the both cheeks. अब आप अपने जो ग्लैंड्स होते हैं उसको देख लें। सेरिवेली ग्लैंड जो होता है आपका बेसिकली ये पैरोटिड ग्लैंड जो होता है ये आपके बिल्कुल ये साइड पर होता है, तो ये पैरोटिड ग्लैंड है, ठीक है, ये पी लिख रहा हूँ। उसके बाद आपके एक मैंडिबल के नीचे होता है बिल्कुल, इसको हम सब मैंडिबुलर ग्लैंड कहते हैं, ठीक है, तो इसको हम क्या कहते हैं, सब मैंडिबुलर ग्लैंड। उसके बाद आपका एक जो आपकी ज़बान होती है या फिर टंग होती है उसके नीचे होता है, उसको हम क्या कहते हैं, सब लिंगुअल। तो इसको हम क्या कहते हैं, सब लिंगुअल। तो ये आपके डिफरेंट टाइप के सेलिवरी ग्लैंड्स आपको दिख रहे हैं। किसी की भी इन्फ्लामेशन हो सकती है, लेकिन ज़्यादातर इसमें कॉमन कौन सी होती है, आपके पैरोटिड ग्लैंड की, जिसको हम पैरोटाइटिस कहते हैं, और वो मैंने आपको बता दिया था। तो यहाँ पर आपको चिक की साइड पर, पीछे वाली साइड पर, ईयर्स की साइड पर क्या मिलेगी, इन्फ्लामेशन मिलेगी, और जैसे ही आप हाथ लगाएंगे तो पेशेंट को पेन होगा, टेंडरनेस होगी। तो यहाँ पर हमारी पेशेंट की हिस्ट्री देख लेते हैं हम, जो हिस्ट्री ऑफ प्रेजेंटिंग इलनेस है, सारा present with two days history of fever, headache and fatigue. She develop swelling, tenderness in both cheeks yesterday which has worsened since then. तो पेशेंट को दो दिन से हिस्ट्री है फीवर की, हेडेक की और फटीग की। उसके बाद पेशेंट की स्वेलिंग होना स्टार्ट हो गई है यस्टरडे से, और टेंडरनेस यानी कि ये चिक्स की साइड पर, तो बेसिकली पैरोटिड ग्लैंड की इन्फ्लामेशन है, और यहाँ पर पेशेंट की ये वर्स होती जा रही है। तो ये अभी स्टार्टिंग है डिजीज का, आपको स्टार्टिंग में इसी तरीके के सिम्टम्स पेशेंट में मिलते हैं। आगे चलते हैं हम, इससे पास्ट मेडिकल हिस्ट्री पूछते हैं कि इसकी वैक्सीन आती है, mumps वायरस की वैक्सीन आती है। अक्सर जिन लोगों ने वैक्सीन नहीं लगी होती उनको, उनके भी हाई चांसेस होते हैं कि उनमें ट्रांसफर हो जाए। तो यहाँ पेशेंट से वैक्सीनेशन हिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पेशेंट की पास्ट मेडिकल हिस्ट्री में अदरवाइज हेल्दी, कोई प्रॉब्लम नहीं थी पीछे कोई ऐसी खास, no significant medical history, she is up to date on his vaccination include MMR. MMR क्या होती है, मीजल्स mumps रुबेला, ये एक वैक्सीन लगती है और ये भी पेशेंट को लगी हुई है, तो इसका भी कोई मसला नहीं है। अब आगे हम सिम्टम्स पूछते हैं। अच्छा, आगे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ क्या चीज़ हमने पूछनी है पेशेंट से, सोशल हिस्ट्री। सोशल हिस्ट्री क्या कि आप कितने लोगों से मिलते हैं, कितने लोगों के साथ बैठते हैं, क्योंकि उसमें हाई चांसेस होते हैं ट्रांसफ़र होने के। तो यहाँ पर जो पेशेंट की सोशल हिस्ट्री है वो काफ़ी ज़्यादा लोगों से इंटरेक्ट रहता है बच्चा, और यहाँ पर ये ही लिख दिया हमने, शी है, ठीक है, ये आपने शी कर लेना है। तो ये जो बेसिकली बच्चा है काफ़ी ज़्यादा इंटरेक्ट करता है, और नंबर वन जो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है कि इसका एक्सपोजर हो चुका है सिक्स, जो बेसिकली पहले कोई सिक था उससे एक्सपोजर हो चुका है, तो ये इसके हाई चांसेस हैं कि ये ड्रॉपलेट्स के थ्रू इस बच्चे में भी ट्रांसफर हो गया है। तो यहाँ पर आपको मिल रहा है exposure to the sick contact reported. तो कोई सिक था इस तरीके से, mumps था किसी को स्कूल के अंदर और वो इससे इसमें ट्रांसफर हो गया, डे केयर के अंदर बेसिकली, तो इसमें ट्रांसफर हो गया। अच्छा, फैमिली हिस्ट्री में there is no significant family history of infectious disease और जेनेटिक कंडीशंस। तो फैमिली में कोई ऐसी चीज़ मौजूद नहीं है। जेनेटिक कंडीशंस में ज़्यादातर स्टोन्स वगैरह होते हैं या ट्यूमर्स वगैरह होते हैं तो वो आ जाते हैं, तो वो हमने इसलिए past medical history, family history पूछना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आगे चलते हैं। अब यहाँ पर आपको दिख रहा है ये बेसिकली इस तरीके से स्वेलन हो जाता है और आपको ये ग्लैंड जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्वलन दिखता है, बायलैटरली दिखता है, ठीक है। यूनिलैटरल भी आ सकता है लेकिन बायलैटरली यहाँ पर ज़्यादा कॉमन दिखता है mumps के अंदर। तो पेशेंट के जो हमने हेड एंड नेक की एग्जामिनेशन करी तो swelling and tenderness in the jaw area, respiratory tract, no cough और difficulty in breathing reported, और उसके अलावा जीआईटी में नो नोजिया, वॉमिटिंग, डायरिया, कुछ इस तरीके से पेशेंट ने कंप्लेन नहीं करी। उसके बाद जितने भी हमने सिस्टम रिव्यू करा वो बिल्कुल नॉर्मल थे, बाकी सिस्टम सिर्फ आपकी यहाँ पर स्वेलिंग मिली थी हमें, और यहाँ पर टेम्परेचर पेशेंट का जो था वो लो ग्रेड फीवर था पेशेंट को, हार्ट रेट 110 बीपीएम, रिस्पायरेटरी रेट 20 और ब्लड प्रेशर 100/60, ये पेशेंट के वाइटल्स हमने लिए थे और बाकी सारी चीज़ें आपके नॉर्मल मिली थी। तो इन असेसमेंट के बेसिस पे पेशेंट की जो फिजिकल एग्जामिनेशन हमने करी, क्लिनिकल हिस्ट्री ली, इन सब की बेसिस पे पेशेंट की जो मोस्ट लाइकली है वो क्या चीज़ है पेशेंट को, mumps वायरस, ठीक है, mumps इन्फेक्शन। तो ये हमारे पास हाई चांसेस हैं। अब हम चलते हैं आगे और बात करते हैं अपने पेशेंट की ट्रीटमेंट की कि हम ट्रीटमेंट क्या करते हैं। अमूमन mumps वायरस जो होता है ये सेल्फ लिमिटिंग डिजीज़ होती है, यानी कि ये खुद से आपके कुछ टाइम आप इनको पेशेंट को बस हाइड्रेट रखें सही तरीके से, सिम्टमेटिक ट्रीटमेंट करें, पेशेंट के आहिस्ता आहिस्ता से सिम्टम्स रिलीव हो जाते हैं, वायरल इन्फेक्शन खुद ब खुद ठीक हो जाते हैं, ज़्यादा आपने कुछ कॉम्प्लिकेशन करने की ज़रूरत नहीं होती। यहाँ पर आपने याद रखना है कि आपने ज़्यादातर कौन सी ट्रीटमेंट करनी है पेशेंट की, आपने सिम्टमेटिक ट्रीटमेंट करनी है। अच्छा, इसकी एक कॉम्प्लिकेशन होती है वो काफ़ी ज़्यादा सीवियर होती है, याद रखना है, वो मेल्स के अंदर आपको ज़्यादातर देखने को मिलती है। वो क्या होती है, उसको हम कहते हैं ऑर्काइटिस। ऑर्काइटिस क्या होता है, इन्फ्लामेशन ऑफ द टेस्टिस। अगर यही बच्चा होता कोई तो उसमें हाई कॉम्प्लिकेशन के चांसेस होते हैं कि यही इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन टेस्टिस में जाके टेस्टिस को इन्फ्लेम कर देता है। बहरहाल वो भी सेल्फ लिमिटिंग होता है, वो बाद में खत्म हो जाता है। लड़कियों में ओवरीज में जा सकता है, लेकिन बहुत रेयर चांसेस होते हैं, लेकिन आपने याद रखना है कि ओवरीज में ये जा सकता है, ठीक है, तो ओवरीज की इन्फ्लेमेशन करा सकता है। लेकिन यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा कॉमन होती है वो कौन सी होती है, ऑर्काइटिस। यहाँ पर भी उसकी बेसिकली आप क्या करते हैं, उसमें आप आइस पैक वगैरह रखते हैं। इसी तरीके से पेरोटिड ग्लैंड के पास आप आइस पैक्स रखते हैं, तो उससे पेशेंट को जो है सिम्टोमेटिक रिलीफ मिलता है। अगर पेशेंट का बुखार ज़्यादा है और पेन और ज़्यादा है तो आप इसमें सिरप देते हैं बच्चों को, क्योंकि बच्चे हैं तो यहाँ पर आप सिरप दे सकते हैं, कालपोल प्लस या पैनाडोल फोर्ट, ये आप सिरप दें। पेशेंट को कितना देना है आपने, वन टी स्पून, और ये वन टी स्पून में तकरीबन फाइव एम एल होता है। अगर आप कालपोल को लेंगे तो वो तकरीबन वन ट्वेंटी एम जी का डोज होगा, अगर आप पैनाडोल को लेंगे तो वो वन सिक्सटी एम जी का डोज होगा फाइव एम एल के अंदर, यानी कि अगर आप एक टेबल, अ, टी स्पून देते हैं पेशेंट को तो ये आपने देना होता है टी डी एस या क्यू आई डी, तो यानी कि आप चार दफ़ा दें दिन में या तीन दफ़ा दें, तीन दफ़ा ज़्यादातर प्रेफरेबल होता है, सुबह दोपहर शाम आप पेशेंट को ये लिख के दे दें, ये बहुत अच्छा है और बहुत अच्छा इफेक्ट करता है। तो सिम्टोमेटिक पेन का भी रिलीफ हो जाता है और फीवर भी कम हो जाता है, और जैसी जैसी चार पाँच छः दिन गुजरते हैं तो पेशेंट का आहिस्ता आहिस्ता से स्वेलिंग भी खत्म होना स्टार्ट हो जाता है। बस अगर ज़्यादा हो रहा है तो वहाँ पर आप आइस पैक्स लगा सकते हैं। उसके अलावा अगर आपको दूसरा कोई सिरप इस्तेमाल करना है तो कालपोल के अलावा आप ब्रोफिन यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपके पास, अ, ब्रोफिन डी एस आता है, ये बहुत अच्छा सिरप होता है। इसमें आप फाइव एम एल वही सेम डोज एक टी स्पून आपने देना है तीन टाइम या चार टाइम, तो ये आप यूज़ कर सकते हैं। दोनों के डोज बिल्कुल सेम ही है, कोई डिफरेंट नहीं है। आपने एक टी स्पून देना है, मतलब सिर्फ डोजेज में कैसा फ़र्क है कि अगर आप फाइव एम एल कालपोल लेते हैं तो उसमें वन ट्वेंटी एम जी होता है बेसिकली पैनाडोल, और इसमें अगर आप लेंगे एसिटोमिनाफिन, बेसिकली असल फार्मूला इसका एसिटोमिनाफिन होता है। इसी तरीके से अगर पैनाडोल आप वैसे ले रहे हैं तो इसमें वन सिक्सटी एम जी होता है, तो बस सिर्फ इतना फ़र्क होता है। बाकी आप वन टी ही देंगे, किसी कंडीशन में भी वन टीस्पून देना है। तो मैक्सिमम डोज 200 हंड्रेड यहाँ पर आपको दिख रहा है ब्रोफिन का डीएस का, जो 5 एमएल में 200 हंड्रेड होता है, तो ये आप दे सकते हैं और इसका बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ता है। तो ये आपको समझ लें ये OPD किस टाइप की थी। ये OPD इस टाइप की थी कि आपको एक डिफरेंशियल्स पता हो, एक आपको पता हो कि अगर आपको ट्रीटमेंट करनी पड़ जाए कभी कोई और कंडीशन की या रिफ़र करना पड़ जाए, क्योंकि डीप नेक इन्फेक्शंस में आपने ईएनटी के पास रिफ़र करना पड़ता है, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपको नहीं समझ में आ रहा और पेशेंट को आपने गलत ट्रीट कर दिया, सिर्फ आप गोली दे जा रहे हैं, तो बाद में क्या होगा, चोकिंग स्टार्ट हो जाएगी। हिस्ट्री में एक बहुत चीज़ इंपॉर्टेंट थी, वो भी आपने पूछनी होती है कि आपको खाते हुए तो कोई मसला नहीं हो रहा, यानी कि जब आप खाना खा रहे हैं तो ऐसा फील तो नहीं हो रहा कि भाई चोकिंग हो रही है या ब्रीथिंग लेने में प्रॉब्लम हो रही हो, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपने लाजमी पूछना होता है, क्योंकि अगर चोकिंग हो रही है तो इसका मतलब कोई चीज़ जो है वो ऑब्स्ट्रक्ट कर रही है, तो आजमी फिर आप डायग्नोसिस में जो है वो सिटी के लिए पेशेंट को भेजते हैं, सिटी या फिर बेसिकली आप एग्जामिनेशन करवाते हैं कि उससे पता लगे, बेसिकली सिटी ज़्यादा कॉमन रहता है, तो इसमें आपको पता लगता है कोई एबनॉर्मल मास तो नहीं है जिसकी वजह से ऑब्स्ट्रक्शन हो रही है। फिर एब्सेस का भी आपको सिटी के अंदर ही पता लगता है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपने सिटी कराना होता है डीप नेक इन्फेक्शन के अंदर। तो वो बहरहाल ट्रीट जो है वो ई एन टी करते हैं, क्योंकि वो सारा डीप नेक इन्फेक्शन बाद में जा सकता है किसके अंदर, चेस्ट कैविटी के अंदर, और वो सारा चेस्ट कैविटी को भी इन्फेक्ट कर सकता है, तो ये काफ़ी ज़्यादा सीवियर हो सकती है डिजीज़ अगर वो एक्यूट साइलेडिनाइटिस की तरफ चली जाए, और mumps भी अगर काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाए तो जा सकता है। तो बस आपने इस चीज़ का इस OPD के अंदर ख्याल रखना है, वरना अगर बेसिक है तो फिर सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट आप करेंगे, ज़्यादा कोई मसले की बात नहीं है। I hope आपको ये OPD पसंद आई हो। आज हमारी OPD काफ़ी छोटे केस था और हमने इसको डिस्कस करा। अगर आपको कोई चीज़ और पता है तो आप ज़रूर इसका चैट बॉक्स में बताएं। और हाँ, एक और इंपॉर्टेंट चीज़, हम लोग शॉर्ट्स बना रहे हैं आजकल, अगर आपको हमारे शॉर्ट्स पसंद आ रहे हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। और उसके अलावा आपको और कौन से शॉर्ट्स चाहिए मेडिसिन के अंदर किस टाइप के, तो वो भी मुझे कमेंट के अंदर बताएं। लाजमी कमेंट करा करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आपके लिए हम कंटेंट लेके आते रहेंगे और कंटेंट अच्छा होता रहेगा जितनी आप सपोर्ट करते रहेंगे। तो आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। इंशाल्लाह आपसे मिलते हैं नेक्स्ट OPD के अंदर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर।